Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है स्टूडेंट्स, हम लोग पिछले क्लास में NCERT के एक्सरसाइज 4.1 जो कि अपने का quadratic equation पे बेस्ड था उसको हमने डिस्कस करा था। आज हम लोग एक्सरसाइज 4.2 पढ़ेंगे NCERT का, जिसमें कि हमको लगभग पाँच से छः क्वेश्चन है उसको हम लोग इस वीडियो में करेंगे। तो आप जल्दी से कॉपी पेन लेके तैयार हो जाएँ, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है बच्चे? पहला क्वेश्चन है कि सॉल्व बाय फैक्टराइजेशन मेथड। पहला नंबर के सवाल में हमको फैक्टराइजेशन मेथड से सवाल को सॉल्व करना है। हमने आपको एक कंसेप्ट पढ़ाया था, quadratic equation को सॉल्व करने का तीन तरीका था। एक फैक्टराइजेशन था, एक कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड था और एक हमारा क्वाड्रेटिक फार्मूला था। उसमें पहला मेथड हम लोग को फैक्टराइजेशन से इसको सॉल्व करना है। ये फैक्टराइजेशन में मिडिल टर्म स्प्लिटिंग वाला सवाल है। जैसे देखिए ये पहला सवाल है x square minus three x minus ten बराबर जीरो, इसको सॉल्व करना है। तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग में देखिए क्या होता है बच्चे कि हमको ये बीच वाला टर्म को इस तरह से लिखना होता है कि इसका जोड़ने या घटाने पर ये बीच वाला टर्म आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर ये वाला टर्म आना चाहिए। ये तो आपको पता होगा, ये एट क्लास में भी फैक्टराइजेशन में होगा। तो इस दोनों टर्म को अगर मल्टीप्लाई करेंगे टेन एक्स स्क्वायर होगा। तो अब थ्री एक्स को ऐसे लिखा जाए ताकि टेन आ जाए। तो हम लोग थ्री एक्स को क्या लिख सकते हैं, माइनस का फाइव एक्स प्लस का टू एक्स। देखिए आप माइनस फाइव एक्स प्लस का टू एक्स क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री एक्स। अब मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो माइनस दस एक्स स्क्वायर आ गया, मामला सेट है। माइनस का टेन बराबर जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें से क्या कॉमन आएगा बच्चे, एक्स कॉमन आएगा तो यहाँ क्या बचेगा, एक्स माइनस का फाइव। इसमें से क्या कॉमन आएगा, टू एक्स माइनस का फाइव बराबर जीरो। अब पूरे से आप क्या कॉमन कर लीजिए, x minus five into x plus two बराबर जीरो। देखिए आ गया, दो फैक्टर आ गया। अब दो चीज़ का प्रोडक्ट जीरो होने का क्या मतलब है, आइदर दिस जीरो और दिस जीरो. इसका मतलब क्या हुआ, अगर हमारा if x minus five zero के बराबर हो जाएगा, इट इम्प्लाई दैट एक्स बराबर फाइव हो जाएगा, एंड इफ अगर x प्लस टू जीरो के बराबर हो जाएगा, इट इम्प्लाई दैट एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस टू। तो यही दो सॉल्यूशन निकल गया quadratic equation का। quadratic equation का डिग्री टू होता है बच्चे, quadratic equation का डिग्री होता है टू। जितना डिग्री होगा उतना उसका सॉल्यूशन होगा। तो इस quadratic equation का फाइव और माइनस टू क्या है, सॉल्यूशन है। अगर आप फाइव यहाँ रखेंगे तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, और माइनस टू भी अगर आप यहाँ रखोगे ना तो इस इक्वेशन को ये क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो इस टाइप का सवाल है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग पे। और एक बात हमेशा आप ध्यान में रखना, जब भी आप quadratic equation को सॉल्व करो ना बच्चे, तो हमेशा quadratic equation का जो स्टैंडर्ड फॉर्म मैंने आपको बताया था, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी बराबर जीरो, उसके फॉर्म में quadratic equation को ले आइए। अगर वो उसके फॉर्म में नहीं है तो बना दीजिए। अब देखिए, अब दूसरा नंबर का सवाल ये तो बारह आएगा, तो बारह को क्या लिखेंगे, चार और तीन, चार और तीन, तो टू एक्स स्क्वायर प्लस का four x minus three x minus का छः बराबर जीरो। अब क्या कॉमन करिए, टू एक्स कॉमन करिए तो क्या बचेगा, एक्स प्लस का टू, माइनस थ्री कॉमन करिए तो एक्स प्लस का टू बराबर जीरो, सेट हो गया। पूरे से क्या कॉमन आ जाएगा बच्चे, एक्स प्लस टू पूरे से कॉमन आ जाएगा, यहाँ बचेगा टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। अब डायरेक्ट लिखते हैं, अगर ये टर्म को जीरो करिएगा तो यहाँ से एक्स का वैल्यू माइनस टू आ जाएगा, और अगर इस टर्म को जीरो करिएगा टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो तो टू एक्स बराबर थ्री, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा थ्री बाय टू। तो यही दो टर्म इसका सॉल्यूशन निकल गया। ठीक है बच्चे, तो ये सवाल काफ़ी सिंपल था। मिडिल टर्म बारह माइनस का बारह आ रहा था, चार माइनस तीन में छोड़ दिया। अब देखिए ये रूट वाला सवाल है, तो ये रूट वाला सवाल इसको मल्टीप्लाई करिए तो root two five root two कितना हो जाएगा टेन, टेन आएगा। हमको सेवन को लिखना है, टेन होना चाहिए, तो फाइव और टू लिख देते हैं, तो root two x square plus का टू एक्स प्लस का five x plus five root two बराबर जीरो। अब देखिए क्या कॉमन आ रहा है यहाँ से, यहाँ से आप क्या कॉमन कर सकते हैं, रूट टू एक्स कॉमन कर सकते हैं। जैसे रूट टू एक्स कॉमन करिएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर था तो एक्स बचेगा, यहाँ टू है तो टू का मतलब root two into root two हो गया, तो एगो रूट टू ले लिए तो एगो रूट टू तो बचा, और एक्स ले ही लिए। यहाँ से प्लस का फाइव कॉमन कर लीजिए तो एक्स प्लस रूट टू आ गया। देखिए मिडिल टर्म वाला किए ये दोनों टर्म सेम आ गया, इसका मतलब ये क्या हो गया आपका, पूरे से क्या कॉमन कर लिए, तो पूरे से आपने कॉमन कर लिया एक्स प्लस रूट टू और ये multiplied by root two x plus का फाइव बराबर जीरो। अब अब देखिए यहाँ से दो सॉल्यूशन आ जाएगा, जब x plus root two zero हो जाएगा, जब x plus root two zero हो जाएगा तो x का वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस का root two and root two x plus five जब जीरो हो जाएगा तो रूट टू एक्स बराबर माइनस फाइव, तो ये आ जाएगा एक्स बराबर माइनस का फाइव बट्टे में रूट टू। नीचे में रेशनल नंबर नहीं होना चाहिए तो आप इसको रेशनलाइज भी कर सकते हैं, तो रेशनलाइज करिएगा तो ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करिएगा, रूट टू से, तो ये हो जाएगा माइनस का फाइव रूट टू बाय में टू। ये बेसिक कैलकुलेशन है जो कि आपको करना पड़ेगा। ये तो बेसिक बात है ना बच्चे कि नीचे में इरेशनल नंबर नहीं होना चाहिए, तो हम उसको रेशनलाइज कर दिए। नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव, तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या है कि two x square minus x plus one by eight बराबर जीरो। तो हम लोग ये सवाल में देखें कि नीचे फ्रैक्शन है, तो हम आपको पहले ही बताए जब भी आप सॉल्व करें ना तो quadratic equation का स्टैंडर्ड फॉर्म होना चाहिए ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी बराबर जीरो। अगर कोई फ्रैक्शन वगैरह में है तो एलसीएम लेके उसको सिंप्लीफाई कर लीजिए तो आपको सॉल्व करने में आसान रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग वन बाय एट जैसे ही देखें, इसलिए इसका एलसीएम ले लिए एट, एलसीएम एट लीजिएगा देखा होगा एट टू जा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स प्लस का वन बराबर जीरो। ये एट इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होकर बेचारा खत्म हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का एट एक्स प्लस का वन बराबर जीरो। अब आप इसको फैक्टराइज करिए, बड़ा सिंपल सा तरीका है। इधर एक चीज़ देखिए, ये तो डायरेक्ट हमको दिख गया कि फोर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है ये। अब देखिए इसको डायरेक्ट आप फैक्टराइज करिएगा तो यही आएगा, लेकिन ये फोर एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है, देख लीजिए आप बढ़िया से। ए स्क्वायर सोलह प्लस B square one, two A B जैसे ही करेंगे माइनस में तो फोर टू जा एट एक्स हो ही जाएगा। तो ये फोर एक्स माइनस वन का क्या आ गया, होल स्क्वायर आपका आना ही है। अब इसको दो बार लिख सकते हैं आप, फोर एक्स माइनस टू, अगर आप फैक्टराइज भी करेंगे तो यही आएगा बच्चे, बराबर जीरो। अब यहाँ से दोनों वैल्यू सेम आ जाएगा तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, यहाँ से आप जीरो करेंगे तो वन बाय फोर और यहाँ से भी क्या आएगा एक्स बराबर वन बाय फोर। तो एक बात तो आप समझ सकते हैं ना कि किसी भी quadratic equation का दो रूट निकलेगा, दोनों इक्वल भी हो सकता है। ये हम लोग आगे पढ़ेंगे, आपको नेचर ऑफ रूट जब पढ़ाए थे ना कंसेप्ट, तो डिस्क्रिमिनेंट जब जीरो होता है तो उसका रूट्स इक्वल आता है। यहाँ देखिए, यहाँ डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा इसका, आप चेक करेंगे इसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो आएगा, इसीलिए इसका इक्वल रूट आ गया। बड़ा सिंपल था। अब देखिए पांचवा नंबर, पांचवा नंबर का सवाल देखिए, हंड्रेड एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी एक्स प्लस का वन बराबर जीरो है। अब इसको देखिए मल्टीप्लाई करिए तो हंड्रेड होगा, ट्वेंटी में लिखना है हंड्रेड आराम से। ये भी डायरेक्ट हमको दिख के लग गया कि टेन एक्स और माइनस का वन का होल स्क्वायर। देखिए थोड़ा सोचिए बढ़िया से, टेन एक्स का square hundred x square direct कर लिए, माइनस टू अभी तो minus twenty x plus one का, कोई दिक्कत है क्या बच्चे? आप मिडिल टर्म में स्प्लिटिंग करेंगे तो भी यही आएगा। इसको दो बार रिपीट करके लीजिए, ten x minus one multiplied by ten x minus one. इसका मतलब इस सवाल में भी डिस्क्रिमिनेंट जीरो रहा होगा, इसलिए इसका रूट इक्वल आ रहा है। जब ten x minus one zero करिएगा तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन बाय टेन, यहाँ से भी क्या आ जाएगा वन बाय टेन। ये चीज़ हम लोग देखें, एक चीज़, किसी भी quadratic equation का रूट दो इक्वल भी हो सकता है। कब? जब उसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो। आप यहाँ इसका डिस्क्रिमिनेंट चेक करिए, जीरो आएगा। डिस्क्रिमिनेंट का फॉर्मूला आपको बताए थे b square minus four a c. तो बी का काम कौन कर रहा है, ये फोटो से फोटो मिलाइए, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस सी, इसमें कंपेयर करिए तो बी का काम कौन कर रहा है, माइनस का बीस, तो माइनस का बीस का स्क्वायर हो गया ये आपका, माइनस फोर ए, ए का काम कौन कर रहा है, हंड्रेड इंटू सी, सी का काम कौन कर रहा है, वन। देखिए माइनस बीस का स्क्वायर चार सौ, ये चार गुना एक सौ माइनस चार सौ, चार सौ में चार सौ घटाएंगे जीरो, डिस्क्रिमिनेंट जैसे जीरो आ गया तो रूट क्या होता है, रूट इक्वल होता है। ये आपको मैंने प्रीवियस क्लास में कंसेप्ट बताया था, सबसे पहला वीडियो आपको quadratic equation का जो बेसिक कंसेप्ट वाला था उसमें हमने आपको ये बताया था। तो पहला नंबर का क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन था जिसको कि हमको फैक्टराइजेशन से सॉल्व करना था, हमने उसको सॉल्व किया। और यहाँ पे एक भी चीज़ हम, एक बात ये भी हमने ऑब्जर्व किया कि सवाल में रूट इक्वल आ रहा है, तो जिस भी सवाल में रूट इक्वल आ रहा है इसका मतलब उसका डिस्क्रिमिनेंट क्या रहा होगा बच्चे, जीरो रहा होगा। अब क्वेश्चन नंबर टू जो है वो क्वेश्चन नंबर टू आपको नहीं करना, वो क्वेश्चन नंबर टू NCERT वाला क्या किया है ना, बोला है कि एग्जाम्पल वन में जो सवाल है उसको सॉल्व करिए, तो आप देख लेंगे एग्जाम्पल वन में जो सवाल होगा उसको सॉल्व कर लेंगे। इसलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर टू को ना बनाते हुए क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर चलेंगे। नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री आपका ये वर्ड प्रॉब्लम है। यहाँ पे आपको वर्ड प्रॉब्लम में इक्वेशन तो बनाना ही पड़ेगा और साथ ही साथ इसको आपको सॉल्व भी करना पड़ेगा। जिस भी मेथड से आप सॉल्व करें वो कोई मैटर नहीं करता। क्वेश्चन वाला देखिए क्या बोला, क्वेश्चन वाला बोला कि फाइंड टू नंबर्स, दो नंबर निकालो, whose sum is twenty seven and their product is one eighty two. दो नंबर है जिसका कि सम, जिसका कि सम मतलब जोड़ सत्ताईस है और उसका प्रोडक्ट एक सौ बेरासी है। तो दो नंबर है, हमको नंबर तो पता नहीं है, तो हम एक नंबर को मान लेते हैं एक्स। सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, Let first number be x, let first number be x, let first number NO dot का मतलब नंबर बी एक्स। अब बताइए दो नंबर है जिसका जोड़ 27 है, अगर एक एक्स होगा तो दूसरा क्या होगा, 27 माइनस एक्स होगा। देन सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा आपका, बताइए, सेकेंड नंबर आपका हो जाएगा 27 माइनस एक्स, नहीं होगा। दो नंबर है उसका जोड़ दिया हुआ क्वेश्चन वाला 27, अगर एक नंबर एक्स होगा तो दूसरा नंबर क्या होगा, 27 माइनस एक्स होगा। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखिए और कोई दिक्कत नहीं है। दोनों नंबर का प्रोडक्ट बोले तो x मल्टीप्लाइड बाय सत्ताईस माइनस एक्स बराबर कितना दिया हुआ, 182। अब इसको आप मल्टीप्लाई करिए, quadratic equation आएगा, फिर इसको सॉल्व करेंगे। ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी सेवन एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर का 182। सबको राइट साइड भेज दीजिए, इधर आपका जीरो हो जाएगा, x square minus twenty seven x और प्लस का 182। मतलब ये मेरा क्वाड्रेटिक बना, कौन बना, एक्स स्क्वायर माइनस का सत्ताईस एक्स प्लस का एक सौ बेरासी बराबर जीरो। तो अब आप देखिए, अब आप मिडिल टर्म स्प्लिटिंग पे इसको सॉल्व करिए, मल्टीप्लाई करने पर 27 आना चाहिए, जोड़ने या घटाने पर 27 आना चाहिए, मल्टीप्लाई करने पर 182 आना चाहिए। तो आप रफ में क्या करें कि 182 का फैक्टर लिख लें, देख लीजिए दो और इक्यासी, दो इक्यासी लिख लिए, इक्यासी होगा क्या, 91 होगा, तेरह गुना सात, तेरह सत्ता इक्यानवे। देखिए अब देखिए यहाँ पेयर बन गया, सात दूना चौदह, चौदह और तेरह का पेयर बन रहा है, चौदह और तेरह का पेयर बन रहा है, चौदह गुना तेरह एक सौ बेरासी हो जाएगा। तो हम इसको क्या करेंगे बच्चे, जैसे कि ये देख लीजिए यहाँ पे, तो एक्स स्क्वायर माइनस का चौदह एक्स माइनस का तेरह एक्स, दोनों को आप जोड़ेंगे तो माइनस का सत्ताईस एक्स होगा, मल्टीप्लाई करने पर एक सौ बेरासी आ जाएगा बराबर जीरो। अब दोनों में से क्या कॉमन आएगा, एक्स कॉमन आएगा, तो यहाँ एक्स माइनस फोर्टीन बचेगा, यहाँ माइनस तेरह कॉमन कर लिए तो एक्स माइनस फोर्टीन बचेगा बराबर जीरो। यहाँ तक में कोई दिक्कत नहीं है। अब पूरे से क्या कॉमन कर लीजिए, एक्स माइनस फोर्टीन, यहाँ से क्या बचेगा एक्स माइनस तेरह बराबर जीरो। तो अब देख लीजिए एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक बार तेरह और एक्स बराबर क्या आ जाएगा चौदह, दो में से कोई भी लीजिए कोई दिक्कत नहीं है। सो हमको पहला नंबर क्या होगा, फर्स्ट नंबर आपका क्या होगा, फर्स्ट नंबर हमने माना था क्या एक्स, एक्स का वैल्यू तेरह ले लें तो फर्स्ट नंबर तेरह हो जाएगा, और सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा बच्चे, सेकेंड नंबर आपका हो जाएगा सत्ताईस माइनस एक्स, तो सत्ताईस माइनस तेरह बोले तो फोर्टीन। देख लीजिए दो नंबर निकल गया, एक थर्टीन और एक फोर्टीन, दोनों को जोड़ने पर कितना आ रहा है ट्वेंटी सेवन आ रहा है, और दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे अगर थर्टीन और फोर्टीन को तो मल्टीप्लाई करने पर वन एट्टी टू आ रहा है। इसका मतलब हमारा जो आंसर है ना वो एकदम डेफिनेटली सही है। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलेंगे। तो बच्चों आप देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर फोर ना बहुत ईजी और आसान क्वेश्चन है, आप उसका लैंग्वेज को पढ़िए और समझिए। कह रहा है दो कंजुगेटिव पॉजिटिव इंटीजर निकालना है, दो कंजुगेटिव कैसा इंटीजर निकालना है, पॉजिटिव इंटीजर निकालना है, सम ऑफ हुज स्क्वायर, जबकि दोनों का स्क्वायर का सम कितना हो, 365 हो, दोनों के स्क्वायर का सम कितना हो, 365 हो। तो अब बताइए कि हमको दो कंजुगेटिव पहले पॉजिटिव इंटीजर मानना पड़ेगा, तो कंजुगेटिव का मतलब लगातार, अगर एक को अपने x मानेंगे दूसरा को क्या मानेंगे बच्चे, x प्लस वन, तो हो गया खत्म क्वेश्चन। तो मान लेंगे सॉल्यूशन में क्या लिखेंगे, let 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 two consecutive positive integer, positive integers be, क्या मानेंगे बच्चे, x और एक वो x प्लस वन, ऑब्वियस है ना, लगातार है तो x के बाद क्या होगा, x प्लस वन, अगर पाँच है तो उसके बाद छः होगा। अब क्वेश्चन वाला क्या बोला, इस दो कंजुगेटिव पॉजिटिव इंटीजर जो आपका है ना, इस दो कंजुगेटिव पॉजिटिव इंटीजर का स्क्वायर, मतलब, मतलब क्या, x है तो उसका स्क्वायर और x प्लस वन है तो उसका स्क्वायर, स्क्वायर का सम मतलब दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तब कितना आता है, तीन सौ पैंसठ। खत्म क्वेश्चन, यहीं पे क्वेश्चन अपने आप में खत्म हो गया। अब आपको इसको सॉल्व करना है क्वाड्रेटिक बना के। देखिए इसको x square a plus b के होल स्क्वायर पर तोड़िए, x square plus two a b two x plus one बराबर थ्री सिक्सटी फाइव। अब देख लीजिए एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर क्या होगा, दो एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स, तीन सौ पैंसठ इधर आ जाएगा तो क्या होगा, माइनस का तीन सौ चौंसठ बराबर जीरो। ठीक है, अब देखिए इस सवाल को छोटा करने के लिए हम लोग दो कॉमन कर सकते हैं, इसमें से दो क्या कर सकते हैं बच्चे, कॉमन कर सकते हैं ताकि कैलकुलेशन आसान बने। तो ये एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स, दो से डिवाइड करिए तो माइनस का एक सौ बेरासी, अभी तुरंत पढ़े थे बेरासी वाला, अभी एक सौ बेरासी तुरंत पढ़े थे। देखिए दो जाके खत्म हो जाएगा तो मेरा quadratic equation क्या बचेगा, x square plus x minus का एक सौ बेरासी बराबर मोतीचूर का लड्डू, x square plus x minus एक सौ बेरासी। अभी तुरंत पढ़े थे वन एटी टू हम लोग देखे थे, वन एटी टू को किसका फैक्टर लिखे थे, चौदह और तेरह, चौदह और तेरह का। तो हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे तो क्या लिखेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस का चौदह एक्स माइनस का तेरह एक्स, ठीक है, माइनस का एक सौ बेरासी बराबर जीरो। अब पूरे से क्या कॉमन करिए, एक्स कॉमन करिए, एक्स प्लस फोर्टीन, और यहाँ से माइनस का तेरह जैसे ही आप कॉमन करेंगे और ठंडा पानी पियेंगे तो एक्स प्लस फोर्टीन ही आएगा, बराबर जीरो आ गया। पूरे से क्या कॉमन करिए, एक्स प्लस फोर्टीन, यहाँ बचेगा एक्स माइनस थर्टीन बराबर जीरो। अब दो चीज़ का प्रोडक्ट जीरो कब हो सकता है बउआ, बोलिए थोड़ा सा, जब या तो ये जीरो या ये जीरो। तो अब एक बात बताइए, जब इसको जीरो करिएगा तो एक्स का वैल्यू क्या आएगा, माइनस का फोर्टीन, और इसको जब जीरो करिएगा तो एक्स का वैल्यू कितना आएगा, तेरह। माइनस फोर्टीन तो हो नहीं सकता, क्यों कि हम लोग क्वेश्चन में दो कंजुगेटिव पॉजिटिव इंटीजर मान के चले हैं, दो कंजुगेटिव पॉजिटिव इंटीजर मान के चले, लेकिन x तो हमारा नेगेटिव आ गया, इसलिए ये पॉसिबल नहीं है, इसलिए ये पॉसिबल है। इसका मतलब फर्स्ट नंबर क्या होगा आपका, तो फर्स्ट नंबर आपका हो जाएगा तेरह, एक्स माने थे, और सेकेंड नंबर क्या हो जाएगा आपका, तो सेकेंड नंबर हो जाएगा एक्स प्लस वन, तेरह प्लस वन कितना होगा चौदह। अब आप देखिए सवाल को चेक कर लीजिए, सवाल मेरा सही है कि नहीं। तेरह का स्क्वायर और चौदह का स्क्वायर देखिए कितना थ्री सिक्सटी फाइव आता है क्या, तेरह का स्क्वायर प्लस चौदह का स्क्वायर देख लीजिए, तेरह का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्सटी नाइन, चौदह का स्क्वायर कितना होता है one ninety, one ninety six होता है यार, फोर्टीन का कितना होता है चौदह गुना चौदह वन नाइन्टी सिक्स, देख लीजिए यही होता है। नौ छः पंद्रह, एक कैरी करेगा, नौ छः पंद्रह एक सोलह आ गया। देखिए एकदम, इसका मतलब आप जो सवाल बनाए हैं ना उस सवाल का ये आंसर डेफिनेटली सही है, आपको आंसर भी चेक करने का काम नहीं है। तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर फोर था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव करेंगे। फाइव जो है आपको क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर फाइव आपको राइट एंगल ट्रायंगल पे बेस है कि क्वेश्चन वाला क्या बोला, altitude of a right triangle is seven centimetre less than its base. तो एक राइट ट्रायंगल हम लोग बना लेते हैं, यहाँ से एकदम अच्छा सा राइट ट्रायंगल बनाइए, एकदम क्रिस्टल क्लियर। ये ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाए, ये इसका अल्टीट्यूड हो गया, बी पे 90 डिग्री है। तो क्वेश्चन वाला क्या बोला कि राइट ट्रायंगल का जो अल्टीट्यूड है ना बच्चा, वो सात सेंटीमीटर कम है, किससे, बेस से, बेस से सात सेंटीमीटर कम है। और इसका हाइपोटेनस कितना है, तेरह है। हाइपोटेनस समझते हैं क्या होता है, 90 डिग्री का अपोजिट साइड जो होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं। तो इसका मतलब हाइपोटेनस ए सी काम करेगा और ये तेरह सेंटीमीटर है। तो देखिए इस सवाल को हमको देखने के बाद ना सवाल बनाने का काम ही ना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही हम लोग तेरह देखे तो हम आपको एक पाइथागोरस ट्रिपलेट बताए होंगे, या आपको पहले से पता होगा कि फाइव ट्वेल्व थर्टीन ये एक पाइथागोरस ट्रिपलेट होता है। ट्रिपलेट का मतलब क्या होता है बच्चे, ट्रिपलेट का मतलब होता है कि तीन नंबर का पेयर, तीन नंबर का ऐसा पेयर जिसमें कि सबसे बड़ा नंबर का स्क्वायर, सबसे बड़ा नंबर का स्क्वायर अदर दो साइड के स्क्वायर के सम के बराबर अगर हो जाए तो वो तीनों नंबर जो है किसी न किसी राइट ट्रायंगल का मेजरमेंट होगा, ये एकदम फिक्स है। देख लीजिए आप पाँच बारह तेरह में तेरह का स्क्वायर आप अगर करेंगे घर में तो ये वन सिक्सटी नाइन होगा, और इस दोनों नंबर का स्क्वायर को जोड़िएगा तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस है, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, तो ये भी वन सिक्सटी नाइन होगा, दोनों बराबर है। इसका मतलब हमेशा पाँच बारह तेरह एक राइट ट्रायंगल का ही साइड होगा। अब देखिए, और आपका कंडीशन भी फुलफिल हो रहा है, हाइपोटेनस तो आपका कितना है तेरह है, ये दोनों साइड में कितना का डिफरेंस है, सात का डिफरेंस है कि नहीं, इसका मतलब सवाल तो बन ही गया ना। अदर दो साइड का लेंथ कितना होगा, पाँच और बारह, लेकिन हम लोग एग्जाम में ऐसे बनाएंगे तो हम लोग को जीरो नंबर मिलेगा, क्योंकि हम लोग को डिस्क्रिप्टिव में बना के दिखाना पड़ेगा, इसलिए हम इसको सॉल्व करेंगे। अब देखिए क्वेश्चन में दोनों साइड का डिफरेंस सात सेंटीमीटर है, तो अगर किसी एक साइड को बीसी साइड को अगर एक्स मान लें बताइए तो ये कितना होगा, या तो एक्स प्लस सेवन होगा या एक्स माइनस सेवन लिख गया, कुछ भी नहीं है, दोनों को आप कर सकते हैं, सात का डिफरेंस होगा। अगर एक्स मानेंगे एक्स माइनस सेवन लिखेंगे तो ये बड़ा होगा, अगर इसको एक्स माइनस सेवन कर दिए या इसको एक्स मान लिए तो ये छोटा होगा, यही कुछ हो सकता है। तो देखिए दोनों का डिफरेंस तो सात आ ही गया। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन डायरेक्ट लिखिए, आप लैंग्वेज लिख देंगे बच्चे इस सवाल में, आप लैंग्वेज क्या लिख देंगे, let us consider the other two side be x and x plus seven, लिख ही दीजिए, let us consider the other two side, क्या मानेंगे, x and x plus seven. X plus seven क्यों माने, क्योंकि सात सेंटीमीटर का डिफरेंस है, कम है, एक्स माइनस सेवन भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब लिखेंगे कौन सा theorem, by Pythagoras theorem. Pythagoras theorem आपने पढ़ा होगा ट्रायंगल चैप्टर में। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है, हाइपोटेनस का स्क्वायर अदर दो side perpendicular square plus base के स्क्वायर के बराबर होगा। तो हाइपोटेनस का काम कौन कर रहा है, थर्टीन, तो थर्टीन का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर बोले तो एक्स का स्क्वायर और बेस बोले तो एक्स प्लस सेवन का स्क्वायर हो गया। अब इसको आप मल्टीप्लाई वगैरह करिए और इसको सॉल्व करिए, आंसर के सिवा कुछ नहीं मिलेगा आपको। वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा ये, ये x square a plus b का होल स्क्वायर पे खोलिए इसको, एक्स स्क्वायर प्लस का फोर्टीन एक्स प्लस का फोर्टी नाइन, ये देखिए वन सिक्सटी नाइन बराबर टू एक्स स्क्वायर प्लस का फोर्टीन एक्स और प्लस का फोर्टी नाइन। अब आप इसको उधर लेके चला जाइए तो टू एक्स स्क्वायर प्लस का फोर्टीन एक्स, ये वन सिक्सटी नाइन जाके घट जाएगा इसमें बच्चे, तो फोर्टी नाइन घटा दीजिए। वन सिक्सटी नाइन में अगर आप फोर्टी नाइन घटा देंगे तो जीरो, इधर कितना होगा एक सौ बीस आ जाएगा आपको, कितना आ जाएगा एक सौ बीस, तो माइनस का एक सौ बीस बराबर जीरो। आप बेसिक कैलकुलेशन है कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब इस सवाल को छोटा करने के लिए दो कॉमन लेके हटा दीजिए। जैसे ही आप दो कॉमन करेंगे तो यहाँ बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स माइनस का सिक्सटी बराबर जीरो। ठीक है बच्चे, कोई दिक्कत नहीं है। अब आप क्या करिए, टू को उड़ा दीजिए तो क्या बचा, एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स माइनस का साठ बराबर जीरो। तो ये quadratic equation को आपको फैक्टोराइज करना पड़ेगा, इस quadratic equation को आपको फैक्टोराइज करना पड़ेगा। तो फैक्टोराइज करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अब देखिए हमको कितना चाहिए, तो हमको चाहिए कितना, सिक्सटी और सेवन, तो सेवन को क्या लिख सकते हैं सिक्सटी के क्रम में, बताइए, बारह पंचे साठ, बारह पंचे साठ, तो क्या लिखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस का बारह एक्स और माइनस का पाँच एक्स, बारह में से पाँच घटाइए सात, और बारह गुना पाँच माइनस का साठ, एकदम कहानी सेट है मामला, बराबर जीरो। एक्स कॉमन करिए तो एक्स प्लस का बारह माइनस का पाँच कॉमन करिए तो एक्स प्लस का बारह बराबर जीरो। पूरे से क्या कॉमन आएगा, एक्स प्लस का बारह, यहाँ क्या बचेगा एक्स माइनस का पाँच बराबर जीरो। इसको जब जीरो करिएगा आप घर में तो ये माइनस का बारह देगा, और इसको जब जीरो करिएगा तो ये पाँच देगा। तो माइनस का बारह तो हो नहीं सकता बच्चे, क्योंकि साइड कभी भी निगेटिव नहीं आएगा, इसलिए पाँच एक्सेप्टेबल होगा। तो जैसे ये पाँच होगा तो बेस क्या हो गया, बेस हो गया पाँच और परपेंडिकुलर क्या हो गया एक्स प्लस सेवन, तो पाँच प्लस सात बोले तो बारह सेंटीमीटर आ जाएगा आपका। कोई दिक्कत नहीं, हम लोग पहले ही सेट कर लिए थे, ये पाँच और ये बारह और ये तेरह एक ट्रिपलेट बनने वाला था जो कि बन गया। और सवाल काफ़ी इजी था, आप अगर ऑब्जेक्टिव सवाल रहे तब तो आप ऐसे ही ट्रिपलेट कुछ ना कुछ ट्रिपलेट आपको समझना पड़ेगा। ये आपका क्वेश्चन नंबर फाइव था और इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर लास्ट की ओर आएंगे। क्वेश्चन नंबर लास्ट बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, आपको क्वेश्चन देख के ही दिमाग में आपको दर्द आ गया होगा, लेकिन सवाल बहुत आसान है। क्वेश्चन को, लैंग्वेज को पढ़िए और क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको समझिए और चेहरा पे हमेशा मुस्कान बना के रखिए। क्वेश्चन वाला क्या कर रहा है, cottage industry produce a certain number of pottery articles. कोई कॉटेज इंडस्ट्री है जो कि कुछ ना कुछ आर्टिकल बना रहा है एक दिन में, कुछ ना कुछ बना रहा है, हमको पता नहीं what what number of articles made by the cottage industry in the certain day, we don't know about it. It was observed that the cost of production, ये देखा गया कि cost of production of each article is three more than twice the number of article produce on that day. जितना आर्टिकल बनाया गया ना, जितना आर्टिकल बनाया गया उसका कॉस्ट जो है उस नंबर ऑफ आर्टिकल के दोगुने से तीन ज़्यादा है और कुछ नहीं है। आप एक बात समझिए, जितना भी आर्टिकल बनाया गया किसी दिन में उसका जो कॉस्ट है वो जितना आर्टिकल बनाया गया उसका दोगुना से तीन ज़्यादा है। खत्म क्वेश्चन। तो हम लोग क्या मान लेंगे सवाल के सॉल्यूशन में, नंबर ऑफ आर्टिकल कितना बनाया गया ये तो पता नहीं है हमको, तो मान लेंगे let x number of article be made, let x be total articles made on that day. किसी पार्टिकुलर डे में एक्स गो आर्टिकल बनाया गया या पार्टिकल बनाया गया या सामान बनाया गया, कोई दिक्कत नहीं। And cost of each, each article, each article का कॉस्ट कितना होगा बच्चे आप बताइए। देखिए क्वेश्चन का लैंग्वेज में यही लैंग्वेज है, each article is three more than twice the number of article produce. जितना आर्टिकल बन रहा है उसका दोगुना से तीन ज़्यादा कॉस्ट है, तो कॉस्ट जितना आर्टिकल बन रहा है कितना बन रहा है एक्स, उसका दोगुना कितना हो गया दो एक्स, उससे तीन ज़्यादा दो एक्स प्लस थ्री कॉस्ट हो गया ईच आर्टिकल का, हो गया क्वेश्चन खत्म। अब बताइए अगर पाँच गो सामान है, एक सामान का दाम तीन रुपया, टोटल कितना कॉस्ट होगा पाँच गुना तीन। तो अगर एक्स सामान है और एक सामान का दाम टू एक्स प्लस थ्री है तो टोटल कितना कॉस्ट हो गया x multiplied by two x plus three. इसी का टोटल कॉस्ट कितना दिया हुआ किसी दिन में नब्बे रुपया, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखेंगे कुछ भी नहीं होगा। टोटल कॉस्ट नब्बे रुपया कब आएगा, कितना आर्टिकल बनाए एक का दाम से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो x multiplied by two x plus का थ्री बराबर नाइन्टी, खत्म क्वेश्चन। अब quadratic equation आगे सॉल्व कर लीजिए, टू एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स, नब्बे को इधर ले आओ, माइनस का नाइन्टी बराबर जीरो। ये quadratic equation आपको बन गया। अब इस quadratic equation को आपको सॉल्व करना है। अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए फैक्टराइज करना पड़ेगा, नब्बे गुना दो, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी चाहिए तो पंद्रह गुना बारह एक सौ अस्सी होता है, पंद्रह गुना बारह एक सौ अस्सी होता है, डिफरेंस कितना का है, थ्री का है, खत्म हो गया। आप टू एक्स स्क्वायर लिख लीजिए, आप प्लस का क्या लिखिए, बारह एक्स प्लस का बारह एक्स और पंद्रह एक्स लिखिए, पंद्रह एक्स प्लस में लिखिए, बारह एक्स को माइनस कर दीजिए, तब काम बन जाएगा, है ना। पंद्रह में से बारह घटाइएगा तो तीन एक्स आएगा, अब पंद्रह गुना बारह करिएगा तो माइनस का एक सौ अस्सी आना ही है, अब माइनस का नाइन्टी, काम तमाम है क्वेश्चन का। टू एक्स कॉमन करिए तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस का छः, यहाँ से पंद्रह कॉमन कर लीजिए बच्चे तो एक्स माइनस का छः बराबर जीरो, तो पूरे से एक्स माइनस छः कॉमन आएगा, यहाँ क्या बचेगा टू एक्स प्लस का फिफ्टीन बराबर जीरो। अब दो चीज़ का प्रोडक्ट जीरो है, जब ये एक्स माइनस छः को आप जीरो करिएगा तो एक्स का वैल्यू कितने होगा, छः होगा, एक्स का वैल्यू छः होगा, और यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आएगा, माइनस का पंद्रह बटा दो। अब बताइए एक्स का वैल्यू माइनस का पंद्रह बटा दो तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि एक्स क्या है, नंबर ऑफ आर्टिकल प्रोड्यूस। कभी भी नंबर ऑफ आर्टिकल कोई या तो एक बनाएगा या दो बनाएगा, चार, निगेटिव में तो कभी नहीं बनाएगा, या फ्रैक्शन में तो कभी भी कोई आर्टिकल नहीं बनाएगा, या तो पूरा बनाएगा नहीं बनाएगा। इसका मतलब कितना आर्टिकल प्रोड्यूस होगा, टोटल आर्टिकल प्रोड्यूस कितना होगा, टोटल आर्टिकल प्रोड्यूस कितना होगा एक्स, और एक्स का वैल्यू कितना आ गया छः। अब कॉस्ट कितना हो गया, cost of each, cost of each कितना है, हमने क्या माना था cost two x plus three, तो टू इंटू एक्स का वैल्यू कितना है छः प्लस का तीन कितना आ गया पंद्रह। आप देख लीजिए हो गया, आंसर भी है। टोटल छः आर्टिकल बना, एक आर्टिकल का दाम पंद्रह रुपया, पंद्रह गुना छः नब्बे रुपया किसी दिन में वो कमाएगा, वो पोल्ट्री वाला नाइन्टी रुपी अर्न करेगा। बड़ा सिंपल सवाल था बच्चे, हमने इस सवाल को अच्छे से सॉल्व किया। और आप हमेशा ध्यान में रखोगे ये बहुत ही आसान चैप्टर है एक्सरसाइज 4.2, आप इसको रेगुलर प्रैक्टिस करो, वीडियो को लगातार देखो तो आपको एक्सरसाइज समझ में आएगा। और हम लोग अब जल्द मिलेंगे, नेक्स्ट वीडियो हमारा 4.3 quadratic equation पे बेस होगा। उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक तो कर ही सकते हैं, इतना तो बनता है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद, थैंक्स अ लॉट।